अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम कुछ और एडवांटेजेस पढ़ेंगे जो हम E-Books के देखेंगे और देखेंगे कि अगर हम E-Books बच्चों के साथ इस्तेमाल करते हैं तो किस तरीके से हमारा टीचिंग लर्निंग प्रोसेस ही ना सिर्फ बेहतर हो जाता है बल्कि और कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो कि हमें पॉजिटिव नज़र आती हैं E-Books के साथ। इनकरेज हेजिटेंट रीडर्स। नाउ इसका मतलब ये हुआ कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि जैसे ही वो एक किताब को देखते हैं और उन्हें पता चलता है ये इतनी मोटी इतनी बड़ी किताब है और उसमें इतने ढेर सारे पेजेस हैं और अब हम इन पेजेस को पढ़ने जा रहे हैं जो कि कम अज़ कम बीस से पच्चीस मिनट ले जाएगा, तो बच्चे पढ़ने से पहले ही डिस्करेज हो जाते हैं, डर जाते हैं। सो एक कॉमन सी चीज़ है कि बहुत से लोग ऐसे हैं कि जब उन्हें किताब पढ़ने को दी जाती है तो वो पहले पेज नंबर देखते हैं कि इस किताब में कितने पेजेस हैं, फिर वो सोचते हैं कि ये कितने घंटों में ख़त्म होंगे। सो ये वैसे ही बड़ा ओवरवेलमिंग कई एक्सपीरियंस होता है कई लोगों के लिए। E-Books के अंदर ये फ़ीचर नहीं होते। ई बुक जो है रिसर्चेस ये बताती हैं, स्टडीज़ ये बताती हैं, बच्चे लेस हेजिटेंट होते हैं, वो ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं। उसके कुछ फीचर्स ऐसे हैं, ऑडियो है, वीडियो है, गेम गेमिंग है, हॉट स्पॉट्स हैं, इंटरेक्टिव्स हैं, जिसकी वजह से बच्चों का एक पॉजिटिव रिलेशनशिप ई बुक से बन जाता है। आ, वो बहुत ही आराम से टैबलेट पे, लैपटॉप पे, फ़ोन के ऊपर इस किताब को खोल सकते हैं और उन फीचर्स को इस्तेमाल करते हुए देख सकते हैं। सेकंड जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो कन्वीनियंस ऑफ स्टोरेज है। आ, ढेर सारी किताबें जो हैं वो एक ही डिवाइस में स्टोर हो जाती हैं और ना सिर्फ वो एक डिवाइस में स्टोर हो जाती हैं, वो आपकी स्पेस को बचाती हैं, आसानी से डिलीट हो सकती हैं, वो सीडीज़ पे सेव हो सकती हैं, वो हार्ड ड्राइव पे सेव हो सकती हैं, वो यूएसबी पे सेव हो सकती हैं और उसके मल्टीपल तरीके हैं सेव करने के जो कि बहुत ही आसान हैं और बहुत ही हैंडी हैं बुनियादी तौर पे। अगला फीचर आता है डिफ्रेंशिएटेड लर्निंग का। डिफ्रेंशिएटेड लर्निंग में बुनियादी तौर पे टीचर्स ये करते हैं तो अपनी क्लास में या ग्रुप्स या इंडिविजुअल्स या दोनों को असेस करते हैं जिन्हें डिफरेंट किस्म की टीचिंग लर्निंग एक्सपीरियंस की ज़रूरत है जिसके थ्रू वो सीख सकते हैं। यानी वो जो एक टीचिंग मेथड पूरी क्लास में इस्तेमाल कर रहे हैं वो बच्चे उस टीचिंग मेथड से नहीं सीख पा रहे या वो ग्रुप या वो इंडिविजुअल उस टीचिंग मेथड से बेनिफिट नहीं आ, उसको हो रहा जो उसे होना चाहिए, उसको सीखना चाहिए। सो टीचर्स को उनके लिए एक डिफरेंट मेथड यूज़ करना पड़ता है, ग्रुप वर्क करवाना पड़ता है। अब डिफ्रेंशिएटेड लर्निंग टीचिंग मेथड जो है एक मॉडर्न टीचिंग मेथड है और E-Books इसके अंदर कैसे सपोर्ट करती हैं। टीचर्स जो हैं वो E-Books को बाकायदा असेस कर सकते हैं, देख सकते हैं कि वो बच्चे की आ, जिसको डिफ्रेंशिएटेड लर्निंग की ज़रूरत है वो उसकी स्किल लेवल के मुताबिक हैं कि नहीं, उसकी नीड्स के मुताबिक हैं कि नहीं, और फिर उन बच्चों के लिए वो सेलेक्ट कर सकते हैं। आ, बच्चे जो हैं वो डिफरेंट किस्म के फीचर जो हैं उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर उनको आई साइट का इशू है या किसी और किस्म के इश्यूज़ हैं तो वो फ़ॉन्ट को बड़ा कर सकते हैं, बेहतर कर सकते हैं, बोल्ड कर सकते हैं, लाइन स्पेसिंग को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इस तरीके से इन फीचर को इस्तेमाल करते हुए बच्चों के लिए डिफरेंट टीचिंग स्ट्रैटेजी के थ्रू उनकी रीडिंग को सपोर्ट किया जा सकता है। आइडियल है आपकी ऑनलाइन रिमोट एजुकेशन के लिए। और ये हमें कब पता चला? कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के दौरान, जब स्कूल्स बंद हो गए और दुकानें बंद थी, किताबें लेने के लिए हम दुकानों पे नहीं जा सकते थे, तो हमारी जो टेक्स्ट बुक्स हैं उनको E-Books बना दिया गया और उनको वेबसाइट्स के ऊपर, पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड की वेबसाइट के ऊपर वो किताबें अपलोडेड हैं। अब बच्चे जो हैं सिंपली वेबसाइट पे जाते हैं, किताब को अपने ग्रेड की जो किताब उन्हें चाहिए उसको क्लिक करते हैं, उसे खोलते हैं और डाउनलोड कर लेते हैं और बड़ी आसानी से पढ़ सकते हैं। तो ऐसे किसी भी मौके पे जो एक्सेस है कहीं भी बैठ के किताब की, वो बहुत ही आसान है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि E-Books अफोर्डेबल हैं प्रिंट बुक्स की निस्बत। प्रिंट बुक्स डेफिनेटली मुश्किल होती हैं और महंगी होती हैं, जबकि E-Books जो हैं बुनियादी तौर पे वो जब एक दफ़ा आपके पास डाउनलोड हो जाती है, मोस्टली E-Books जो हैं वो आपकी फ्री अवेलेबल हैं और आ, उनको आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, उन्हें आप कहीं भी लेके जा सकते हैं। और अगली इम्पॉर्टेंट चीज़ आती है कि ना सिर्फ E-Books जो हैं वो फ्री अवेलेबल होती हैं, एक दफ़ा डाउनलोड हो जाएँ तो चलती रहती हैं। आपकी पेपर की जो किताब होती है वो फट भी सकती है, गुम भी सकती है किसी और तरीके से। आ, इसके अलावा E-Books जो हैं वो इको फ्रेंडली हैं, इन्वायरमेंटल फ्रेंडली है और उसमें पेपर का वेस्टेज ज़्यादा नहीं है, बल्कि है ही नहीं, क्योंकि पेपर इस्तेमाल ही नहीं हो रहा और उसके हार्ड कवर्स जो हैं वो नहीं होते जो कि हमें पेपर बुक्स मिलते हैं, फैंसी कवरिंग है, पेपर है, प्रिंटिंग है। ई बुक के अंदर ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है, इसलिए वो इन्वायरमेंटल फ्रेंडली है और उसको पढ़ना जो है ना सिर्फ आसान है बल्कि इन्वायरमेंट के लिए भी बेहतर ही दिखता है।